प्रश्क्राइब करें दर स्पीड स्टडी चैनल को और घंटी वाले बैल आइकन को जरूर दबाएं एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आप लोग जिस तरह महिनत कर रहे हैं अगर इसी तरह महिनत करते रहें दोस्तों तो निश्चित ही हम लोग सफर जरूर होंगे दोस्तों और मैंने कहा है कि अगर आपको कहीं भी समस्या हो दोस्तों तो आप वाटसेप ग्रूप पर बता आते थे दोस्तों तो आप कुछ दिन में दोस्तों उसको भी सही किराएगा जो लोग उसमें फालतों जुड़े हैं उनको उसमें से हटा दिया जाएगा दोस्तों तो जब उनको हटा दिया जाएगा तब प्रॉब्लम नहीं रहेगी तो दोस्तों चलिए हम लोगों की जो स्र बखना चाहिनल लिखे कम से कम लगना चाहिए, देखता हूं कि एक या दो बच्चों का कमिंट आता है बस, तो एक बार जल्दी से आप लोग जय हिंद लिखें दोस्तों, हेलो अभी जय हिंद, गुड मॉर्निंग, आर्सीस, गुड मॉर्निंग, गुड मॉटीन, मोहित, जिख्यों करते हैं अपना सेसन और आप जो नहीं सेर्किया है इमानदारी से एक बार सेर्र जरूरर करियेगा दोस्तों तो हम लोग तो ही जैसा की जानते हैं वही क्रम है जो नए जुड़ रहे हूंगे दोस्तों वो भी जान लें कि सबसे पहले हम लोग रूल पढ़ते हैं जी हां दोस्तों सबसे पहले हम लोग रूल पढ़ते हैं और रूल में आज आपके लिए क्या है दोस्तों देखिए आज आपके लिए स्क्रीन पर आपकी लगा होगा दोस्तों कुछ वर्ड दिये गए हैं जैसा कि हम हर बार करवाते हैं वर्ड आपका लि अपनी बनाते चलिए दोस्तों नोट्स अपनी बनाते चलिए मैं एक दिन कुछ करवाऊंगे दोस्तों और जिसकी सबसे अच्छी नोट्स रहेगी दोस्तों उसको पुरुस्कृत किया जाएगा जिसकी नोट्स सबसे अच्छी रहेगी दोस्तों उसको पुरुस्कृत किया जाएगा मेरी तरफ से कुछ न कुछी नाम दिया जाएगा और उसकी photo या फिर वीडियो कॉल के माध्यन से उसको direct online आपके साथ सामने दिखाया जाएगा दोस्तों तो notes number 1 की बनाइएगा दोस्तों notes number 1 की बनाइएगा आपको word दिख रहे होंगे दोस्तों देखिए पहला वर्ड आपको दिख रहा हो Compartibly Better जी हां दोस्तो क्या है दोस्तो Compartibly C-O-Y-A-R-A-T-I-V-L-E दोस्तो Compartibly का मतलब ही होता है तुलना करना तुलना अतमक चाहे आप Compartibly की बात करें दोस्तो और चाहे आप दूसरे वर्ड की बात करें कंप्रेटिवली और रिलेटिवली दोनों का मतलब होता है जोस्तों तुलनातमर रूप से तो इन दोनों के साथ दोस्तों कभी भी आपकी कॉम्प्रेटिव डिग्री अर्थाथ बेटर का प्रयोग नहीं किया जाता दोस्तों इसके साथ कभी भी better का प्रियोग नहीं किया जाता इसके साथ प्रियोग किसका किया जाता है दोस्तों तो इसके साथ good का प्रियोग किया जाता है जी हाँ दोस्तों इसके साथ हमेशा good का प्रियोग किया जाता है मतलब comparatively good या relatively good होता है दोस्तों तुलनात्मक रूप से अच्छा इसका अर्थ जो होगा दोस्तों तुलनात्मक रूप से अच्छा होता है इसका अर्थ तो comparatively good या relatively good दोस्तों अगर आपको common error में मिल जाए comparatively के साथ better का प्रयोग तो जान लीजिएगा कि जिस option में better जिस पार्ट में आपका better होगा वही आपका गलत हो जाएगा दोस्तों जिस अगर आपको relatively better मिल जाता है जोस्तों तो जिस पार्ट में better रहें का वही आपका गलत हो जाएगा दोस्तों जैसा तीसरा वर्ड आपकी screen पर क्या लिखा है देखिएगा उसी में तीसरा वर लिखा है दोस्तो कजिन ब्रदर या सिस्टर कजिन ब्रदर या सिस्टर का मतलब क्या होता है दोस्तो देखें कजिन का मतलब ही होता है कि चचेरा भाई या चचेरी बहन कजिन केवल केवल दोस्तो कजिन का C-O-U-S-I-N कजिन का मतलब ही होता है दोस्तों चचेरा भाई या चचेरी बहन तो इसके साथ दोस्तों ब्रदर या सिश्टर लगाने की जरूरत नहीं है जी हाँ दोस्तों अगर कहीं पर कजिन आपने लिख दिया कजिन आपने लिख दिया तो इसके साथ ब्रदर या सिस्टर लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि कजिन का मतलब ही होता है कजिन ब्रदर या सिस्टर मतलब कजिन का मतलब ही होता है चचेरा भाई या बहन तो अगर कहीं पर कजिन ब्रदर लिखा है या cousin sister लिखा है दोस्तों तो जिस part में ये लिखा रहेगा वही पार्ट आपका गलत हो जायेगा दोस्तों अगला आप देख रहे होंगे दोस्तों लिखा है come across with जी हाँ दोस्तों देख रहे होंगे अगला वर्ड आपका लिखा रहे है कम एक्रॉस बीथ जी हां दोस्तों देखिए कम एक्रॉस बीथ का मतलब क्या होता है जैसे आप मानली जीए सड़क क्रास कर रहे हूं ठीक आप सड़क क्रास कर रहे हूं और सामने आपको आपके चाचा मिल जाए तो उसे कहते हैं कम एक्रॉस बीथ मतलब अचानक मुलाकात हो जाना तो इसके साथ बीद का कोई मतलब नहीं है एक नटूखिए कहा दोस्तों कर दोस्तों का मतलब ही होता है दोस्तों अचानक मिल जाना थीक है आवाज क्लियर है दोस्तों एक बार कमेंट करें सब लोग आवाज क्लियर है अगर क्लियर हो दोस्तों तो जाए हिंद लिख कर मैसेज करिए दोस्तों अगर आवाज क्लियर हो दोस्तों तो जाए हिंद लिख कर मैसेज करिए और याद रखिएगा कि अगर आपके लिए मैं पसीना बाहर आओ दोस्तों तो आपको करता बेबनता ह लगे हुए हैं हम अगर आपके लिए मेहनत कर रहे हैं दोस्तों तो आपका भी ये करता विबनता है कि आप भी हमारे लिए मेहनत करें और जैसा कि दोस्तों मैं कल देख रहा था रात वाली क्लास दोस्तों रागा वाली क्लास देख रहा था उसमें जो है ज्यादा बच्चे उपस्थित नहीं थे बहुत ज्यादा ज्यादा बारा या तेरा बच्चे देख रहे थे दोस्तों तो देखिए आपके लिए ही ये बैच चल रही है दोस्तों अगर आप रिस्पॉंस नहीं करेंगे तो फिर मुझको बैच बंद करनी पड़ जाएगी क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग हमारा उसायाँ बढ़ाएंगे तो आपको अच्छा अच्छा मेंतरिया दी जाएगे दोस्तों आगर प्रफ्रकारी करें individu बताईए कि आ रहा हो तो यह लहीं कि JOTE सत को मतलब बता दिजए कि नहीं सर समझ में आ रहा है अगर नहीं समझ में आ रहा है तो ठीक है चलिए कोई बाती सब hoe क्मेंट में देख रहा हूं दोस्तों देखे मैं comment कर plugins चुए देखिए बोल अचानक मिल जाना तो इसके साथ बिथ का प्रयोग नहीं किया जाता जैसे उसी क्रमी देखिया अगला लिखा हुआ है दोस्टों बिथ बैग याइनड बैगेजा जी हाँ दोस्तों लास्सरों टेंथ में दोस्तों लास्सरों जब आप रहते दोस्तों तो वहां पर एक जो है आपका idiom phrase हुआ करता था बैगेंड बैगेज का मतलब ही होता है दोस्तों बोरिया विस्तरा सहीत तो बित का प्रयोग नहीं किया जाता अर्थात अगर कहीं बित बैगेंड बैगेज लिखा है तो जिस portion में बित लिखा हुआ है वही portion आपका गलत हो जाएगा अर्थात बित बैगेंड बैगेज नहीं होता दोस्तों बैगेंड बैगेंगेज होता है करिक अपका जयसा कि आगला ँखा हूआ आते हैं तरीजन के साथ कभी विकाज का प्रयोग नहीं किया जाता है उसी तरह दोस्तो को आल राइट अगला दिखरे होंगे को आज लिखा हुआ है और को jako त्बर कभी साथ नहीं रहता दोस्तों को ऐइट और आण राइट कभी साथ नहीं universe है अगला दोस्तों देखाए होंगे इक वलीडर डाट अएज एक्वली का मतलब ही होता है तो बराबर और आज D colonies का मतलब होता है कि बराबर दोनों का sense जो निकलता है तो बराबर ही निकलता है तिसलिए चाहे आप equally का प्रियोग करिए दोस्तों और चाहे आप age dot age का प्रियोग करिए लेकिन दोनों कभी साथ में प्रियोग नहीं किया जाता क्योंकि दोनों का मतलब एक ही होता है दोस्तों तो दोस्तों पहले दा लग जाया जैसे दा हिंदू दा हिंदू का मतलब हिंदुस्तानी होता है दोस्तों तो उसी तरह दा हिंदी दा हिंदी का मतलब होता है दोस्तों हिंदुस्तानी उसी तरह दा इंग्लिस का मतलब होता है दोस्तों अंग्रेज तो दा इंग्लिस टीचर का मतलब अंग लेक्चर ससिफ दिख रहा हुगा दुस्तों आपको लेक्चरर रटम murder रहा दोस्तों तो इसका धोस्तों लेक्चरर सिफ नहीं होता दोस्तों लेक्चर Son होता है ठिक तो यह था आज का वर्ड दोस्तों और चलिए हम लोग चलते हैं एरर पर चलते हैं दोस्तों और आप लोग बताईए कि दोस्तों कि इसमें क्या होगा जी हां दोस्तों पहला और दूसरा आपकी स्क्रीन पर लगा है दोस्तों पहला और दूसरा एरर आपकी स्क्र तूँडब की पेसेंट मतलब रहे ही तोड़े अच्छा है तूड़े मतलब आज एंड माने और n कम् tiro collectively B2 कट की हमिए तुलनात्मिक्ट के चंठि पैसा करता हूं ही यह vinstAg बढ़ा सून वह सी ग्रही स्वस्थ हो जाएगा जिक दो मतलब कि पेशन्ट तुलनात्मक रूप से आज अच्छा है और मैं आशा करता हूं कि होसी ग्रही क्या हो जाएगा ठीक हो जाएगा या स्वस्थ हो जाएगा दोस्तों इसमें बताईए दोस्तों गलत क्या है तो मैं देख रहा हूं अभी का सही जवाब आ रहा है और नवीन का सही जवाब आ रहा है नमन का भी सही जवाब आ रहा है आसीज का भी सही जवाब आ रहा है दोस्तों एक चीज़ और कि अगर मैं आपका नाम न ले पाऊं दोस्तों तो बुरा मत मानिएगा क्योंकि नाम एक नएक दिन जरूर आपका लिया जाएगा दोस्तों तो ठीक है सहिरवाब आ रहा है अर्थात कमप्रिटेबली के साथ दोस्तों बेटर का प्रियोग दो नहीं किया जाएगा अर्थात पहले में जो आपका एरर है दोस्तों ए पार्ट में है उसी तरह दुसरा देख रहे हैं दोस्तों मतलब इस मरीज की यह 11 की स्तित ही आगे लिखाए दोस्तों इज माने है relatively बेटर तुलनात्मक रूप से अच्छी मतलब इस मरीज की कंडीशन या इस मरीज की हालत पहले की आप एच्छा अच्छी है आगे देखिए दोस्तों सो माने इसलिए we are happy now इसलिए हम प्रशन है हम अब प्रशन है जी हां दोस्तों इसमें आपको error बताना है दोस्तों और मैंने कहा दोस्तों चाहे आप completely better हो चाहे आप relatively better हो दोनों की जहां पे दोस्तों better का प्रयोग नहीं किया जाता है तो इसलिए जो error है दोस्तों दूसरे वाले में B part में error है जी हां दोस्तों आगे देखिए दोस्तों तीसरा और चौथा आपकी स्क्रीन पर लगा है दोस्तों क्या कह रहा है देखिएगा तीसरा कह रहा है एक कजिन सिस्टर आफ दा चेयर मैं said that she would like to succeed him when his term expired जी हां दोस्तों इसमें error बताना है दोस्तों और चुकि देख रहे हूंगे आप पहले पार् कह रहता है कि कभी भी कजिन के साथ ब्रस या सिस्टर का प्राइब नहीं किया जाता है एक बार जयहिंद निखिए दोस्तों देख रहा हूं CC 50 लोग देख रहा है दोस्तों आप कर सकते हैं और आप करेंगे दोस्तों और आप पचास पार करिए दोस्तों सेयर करिए पचास पार करिए चाहिज ऐसे दोस्तों देख तक देखते हैं चोधा देख रहे हैं लिखा है इन कानपूर मतलब कानपूर में मतलब अचानक मिल गया अपको बताना है गलत क्या है तो आप लोग प्रेंड करिए दोस्तों और बताईए कि समें गलत क्या है जी याँ दोस्तों किलिए आपकी लिए दोस्तों कि समय हो गालत है दोस्तों देख लिए आपके लिए आपके लिए दोस्तों से स्हुमझ रहा है और आप जो है इस buffer की मत कम एक्रॉस के साथ दोस्तों बीत का प्रयोग नहीं किया जाता अर्थात कम एक्रॉस ही रहेगा जी हां दोस्तों तो चलिए दोस्तों अगले कुश्यन पर देखते हैं अगला आपकी स्क्रीन पर लगा होगा दोस्तों पाच्वा और छठ्वा कह रहा है दोस्तों The man was fed up with his miserable condition. So he left the village with bags and baggage. जी हाँ दोस्तों. The man was fed up with his miserable condition. So he left the village with bag and baggage दोस्तों. और इसका क्या हो जाएगा दोस्तों बताइए अप लोग कमेंट करिये दोस्तों. पचवां और छठवां आप लोग कमेंट करिये दोस्तों. छटवा लिखा है दोस्तों the region why most of the people committed crime is because they have not been properly educated जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों पहले पचोय का बताईए और पचोय में हमने बताया दोस्तों बैगाएंड बैगेज के साथ कभी बित का प्रियोग नहीं किया जाता क्योंकि बैगाएंड बैगेज का मतलब ही होता दोस्तों बोरिया बिस्तरा के साथ तो बित का मतलब ही होता है साथ तो इसलिए बोरिया बिस्तरा के साथ साथ नहीं होगा दोस्तों केवल बैगाएंड बैगेज होगा अर्थात इसमें जो एरर है दोस्तों वो आपका किस पार to see me error है और छटवा दिखरा है the region why most of the pupil commit crime is because तो देख रहे होगी तो दोस्तों मैंने कहा कि the region data because अगर लिखा हुआ है दोस्तों the region data because नहीं होता the region data diet होता है दोस्तों तो जहां पर ये विकाज लिखा हुआ है पर diet हो जाएगा अर्थाद दोस्तों इसका जो मतलब की गलत पार्ट है वो बी में गलत होगा जी इसका जो रॉंग पार्ट है दोस्तों वो बी में रॉंग होगा तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं आगे चलते हैं आज का हम लोगों का जो रूल 2 है और रूल 2 में हम लोग चुकी नाउन का पढ़ रहे हैं दोस्तों कर भी हमने पढ़ा था अगर कल वाली क्लास नहीं देखें दोस्तों कल वाली क्लास देख लीजेगा और दोस्तों नोट्स बनाते चलिएगा साथ म noun का जो दूसरा rule है वो ये है कि कुछ noun होते हैं दोस्तों मैं एक बार noun की परिभासा फिर्स बता देता हूं दोस्तों दुनिया में जितनी भी चीजे दिखाई देती हैं वो सभी noun है दोस्तों the name of person, place or thing is God noun whether, Love, बार यां डिखाई देती हैं दोस्तों आर्थात कोई भी चीज हो दुनिया में कोई भी चीज हो दोस्तों वो सभी गया है दोस्तों नान है तो देखिये दोस्तोंutan सरद देखते हैं अर्थात दूसरा rule कि कुछ noun मतलब कुछ नाओ-बह्वचन दिखते हैं और बहवचन ही होते हैं जैसे दोस्तों जैसे क्या है देखेगा सर्राउंड remedyऄं के जी हां दोस्तों आपकी स्क्रीन स्क्रेंट दिख रहा होगा दोस्तों सार्म तो दोस्तों सराउंडिंग्स का मतलब होता है चारों और अगर कहीं पर दोस्तों सराउंडिंग्स लिखा है तो यह नहीं कि यस नहीं हतेगा दोस्तों इसके साथ हमेशा जो हेल्पिंग वर्ब लिखी जाएगी दोस्तों हेल्पिंग वर्ब जो लिखी जाएगी दोस्तों य ओस्तों उसमें हिंदी भी लिखी हुई है क्या लिखा है कि मैं पढ़ देता हूँ एक बार लिखा है सराउंडिंग्स आंस थैंस क्रेडेंगरेंटीटर असर्ट मतलब होता है वार्सिते दोस्तों इस्पिरिट्स ट्राउजर सभी यह जृतने भी पहनने वाली चीज्व दोस्तो और उसी तरह दोस्तों इस पेटेकल्स स्पी इस है मतलब दोस्तों होता है समा इस पेटेकल्स मतलब द्रिस है लेकिनで you expect, तो यह आपका द्रिश्ज्ट है क्या है दोस्तों यह द्रिस्ट है ठीक और यह remarkably confusion मत करिएगा दोस्तों आगर इस pride कर लिखा है दोस्तों तो भाष समझने की कोशिस कीजिएगा जैसे मैं एक वर्ड लिखता हूं दूस्तों जैसे मैं एक वर्ड लिखता हूं आपकी स्क्रिइन पर चाहिए वोगा दोस्तोंि इस्पत Khali कि एंपोर्टेंट लिए दोस्तों आपो कर लीजिए टिक करने के मतलब इसको आप लिख लीजिए दोस्तों यह सभी इंपोर्टेंट है और वहीं आपका सॉक्स और मतलब जितनी भी पहनने वाली चीज़े हैं वो सभी आपकी प्लियूलर में रहेंगी ही दोस्तों चलिए मैं लिखता हूं वर्ड लिख रहा था दोस इस प्रेक्टेकल्स आई माने मैं कुड माने सकता हूं स्थी माने देख दाइस प्रेक्टेकल मतलब द्रिस्ट को मैं द्रिस्ट को देख सकता हूं बीथ बीथ दाहेल पाफ इस प्रेक्टेकल्स ठीक चस्मे की मदद से जी हां दूस्तों मैं चस्मे की मदद से द्रिस्ट को को देख सकता हूँ या फिर I could see the spectacle मैं द्रिश्च को देख सकता हूँ बीथ दा हेल्प आफ और यहां पर दोस्तों इस प्रिक्टेकल ना करके आफ माई बाई नो कुलर बाई नो कुलर अब दिखे दोस्तों इसमें आपको एरर बतानी है और जो आपको दिख रहा था भी अब नहीं दिख रहा होगा दोस्तों जो आपको वर्ड दिखा था उसमें एक वर्ड था दोस्तों बाई नो कुलर्स और बाई नो कुलर्स का मतलब होता है जोस्तों क्या होता है बाइनो कुलर्स का मतलब होता है क्या दूर दर्सी या फिर दूर्बीन बाइनो कुलर्स का मतलब होता है दोस्तों दूर्बीन तो एरर कैसे देंगे दोस्तों एरर कैसे देंगे सुनिएगा यह यस हटा देंगे दोस्तों यह यस हटा देंगे तो आप लोग समझेंगे कि बा मतलब I could see the spectacles, I mean I could see the spectacles, बिद the help of my binoculus, मतलब मैं अपनी दुरबीन से चस्मा देख सकता हूं, मतलब दुरबीन से अगर देखोगे तो चस्मा देखोगी दोस्तों, तो वही चीज़ है, अर्थात spectacle मतलब होता है दोस्तों, तुरी का मतलब होता है तो जोस्तों अगर तुरहें के अगर संसमें आ रहा रहा हो थो जल्दी हो अउठा उपर रहना चाहिए और जय हिंद लिखिये मोहित जैंद अभी जैंद नीरज जैंद जाहिंग सभी को सभी जाहिड दोस्तों दोस्तों आगे चलते हैं क् मैं कांगराइब चुलेशंस on yours कांग चुलेशं on your sucks जी हैं दूस्तों बताएब दोस्तों इसمें अर्ण क्या है इसमें धोस्तों बताईए कि कहा पे है अगर मैं डिलाइट करूंद दोस्तों यह तो hovering जलिए और बी मैंने दो एन आपके होगाront करना हूं मैं आपके कामेंट के इतुझार कर हो बताइए कि धूनों नहीं होता है होता क्या है दोस्तों congratulations होता है अर्थात congratulations होता है दोस्तों तो जो error है दोस्तों वो किस part में है ए part में है अर्थात जितने भी word होने लिखे दोस्तों इसके साथ हमेशा हमेशा जो helping verb लगती है दोस्तों helping verb आपकी क्या लगेगी helping verb भी आपकी plural ही लगेगी और word भी आपके क्या होंगे plural होंगे ठीक तो यह था दोस्तो रूल अब आगे चलते हैं दोस्तों हम आगे चलते हैं और अपने OWS पर चलते हैं जी हां दोस्तों आगे चलते हैं दोस्तों, OWS पर चलते हैं, तब तक एक बार जल्दी से आप स्टेर कर दीजिए, तुरंत आते हैं दोस्तों, एक बार जल्दी से स्टेर कर दीजिए, एक बार जल्दी से स्टेर कर दीजिए दोस्तों, पानी पी लें, और कि चलिए दोस्तों कर दे हैं आप लोग एक बार जली स्टेर कर दीजिए दोस्तों वेटाइ्स edin one word substitution जी हाँ दोस्तों और one word substitution में आज का जो टॉपिक है हम लोगों का देखिए आगे उसी के अगर आप लोग दोस्तों फस्ट डे वाली क्लास देखें होंगे तो यह बता सकते हैं हम लोग ओड़ रहे हैं दोस्तों one word substitution देखिए क्या लिखा है दोस्तों बोवी साइड लिखा है और हमने क्था दोस्तों कि अगर किसी वर्ड में किसी वर्ड में आपको दोस्तों साइड मिल जाए तो साइड का मतलब होता है दोस्तों हत्या क्या होता है दोस्तों हत्या साइड का मतलब होता है दोस्तों हत्या और देखिए, अगर जो है बोवी लिखा है, तो बोवी का मतलब क्या होता है दोस्तों, बोवी का मतलब होता है पसू, ठीक, बोवी का मतलब होता है पसू, और एवी का मतलब होता है पक्छी, जैसे पहले वाले में हमने देखा था दोस्तों, वहाँ पर हमने पढ़ा था एव साइड का मतलब होता है जोस्तों पक्षी की हत्तिया उसी तरह दोस्तों वोवी साइड वोवी साइड का मतलब होता है जोस्तों पसु हत्तिया जी हां दोस्तों ठीक बोवी साइड का मतलब होता है जोस्तों पसु हत्तिया मतलब क्या हुआ दोस्तों किलिंग आफ काउ जी हां या काउट ठीक है दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है अर्था दोस्तों बोवी साइट का मतलब होता है पसु हत्या अगर किसी वाक्त में किसी वर्ड में लास्ट में आपको साइड मिल जाए आपको रूट वर्ड एक ग्रामर का टॉपिक है दोस्तों रूट वर्ड तो दोस्तों दो टॉपिक एक आपका conditional sentence एक आपका root word एक आपका prefix और suffix ठीक ये तीनों जो है एक वीडियो में मैं बताऊंगा किसी दिन आपको वीडियो लेके आऊंगा जो कि आपकी जो है जब चलनी होगी तो मैं बता दूँगा ठीक special में English special में मैं दोस्तों लेका रहूंगा grammar के पीछी परिशान मत होएगा दोस्तों आप हमारे साथ पढ़ते चलिए grammar grammar और vocab अर्थाथ English पूरी में complete कर वादूँगा दोस्तों English आप की पूरी में complete कर वादूँगा एक question कहीं से भारत नहीं मिलेगा दोस्तों ठीक के वाल आप एरफोर्स की नहीं अगर आप SSC की भी करेंगे दोस्तों तो यह सारे वर्ड आपको महां मिलेंगे याद रखिएगा कोई भी SSC का पुराना पेपर उठा लीजिए देख लीजिएगा दोस्तों अगर आप को इसमें के वर्ड ना मिले तो बताईएगा तो दोस्तों चलिए हम सुरू करते हैं अर्थाद अगर आपको साइड मिल जाए C-I-D-E साइड साइड का मतलब होता है दोस्तों हत्या मतलब क्या हुआ दोस्तों मैट्री साइड मैट्री मतलब होता है माता और साइड का मतलब हत्या माता की हत्या मैट्री साइड पैट्री मतलब होता है रह OlOW मतलब होत रहर पीटा और सैर अजलम भद्म ऊसी तरह दोस्तों फिलीज़ आइड यह पाइड एल इस तरह मतलब घुटब आद मानो सब सबक्राइड किनल फ्री इ syst शरोरिय सस्क्याइड तो सबस्क्राइर देख sizing हुटyu सांड मका मतलब future को यांत मितलब मतलब होता है तो सब्सक्राइब उन्हां लाग सब्सक्राइब थेख रहे हैं दोस्तों जूसरा वड़ ये पहला वड़ था एरोफोबिया जी हां तो A-E-R-O-P-H-O-V-I-A जिहां दोस्ता अगर पहला आप देख्वे होगे दोस्तों तो हमने बताया था उस में किया बताया था उसे थो स्पाइबरथोगर विए बताईये दोस्तों अगर आप इसका बता देंगे शाइबर02 मतलब क्या होता है तो मैं जान जाओंगा घ्राप म रहे हैं नहीं तो मुझे थोड़ा नि्राइस होगी कि बताता हूँ और आप लोग महिनत नहीं करते दोस्तों इसका बताइए जुस्तों साइबर फोब्या कमतलब क्या होता कि доп क्राऊорм помог रहा है अभी तक किसी का जवाब नहीं नहीं रही है जुश वे ढर्थात company computer का भय दोस्तों साइगर फोगया के अंदम आता है उसी तरा aero aero का मतलब होता है उचाई यह हवाई-यात्रा हवाई-यात्र दोस्तों क्या ए रो plane आप सुनेयों दोस्तों तो एड रोख मतलब होता है हवाई यात्रा और्फोगया को गतल्व है अर्थात हवाई यात्रा का जो भै होता है दोस्तों उसे क्या कहते हैं एरोफोबिया कहते हैं जी हम दोस्तों एरोफोबिया मतलब होता है हवाई यात्रा का भै आगे देखिए दोस्तों अर्थार दोस्तों एरोफोबिया हवाई यात्रा का भय तो फियर आफ फियर आफ एयर ट्रेवल जी हाँ दोस्तों दोस्तों देखते हैं तीसरा वर्ड और तीसरा वर्ड दोस्तों क्या है अरकी अगर कहीं पर मिल जाया दोस्तों तो आरकी का मतलब होता है तंत्रिया सासन जी हाँ दोस्तों मुनार्की मतलब होता है दोस्तो एक व्यक्ति का सासन उसी तरह दोस्तो देखिए डेमोक्रेशी मतलब होता है जन्ता का सासन तो दोस्तो ओली गार्की और ओली गार्की का मतलब होता है दोस्तो अल्पतंत्र जी हां दोस्तो अगर मजा आ रही दोस्तो तुरंत जय हिंद लिख दोस्तों इतना जय हिंदा आना चाहिए कि हमको मजा आ जाए दोस्तों इतना जय हिंदा आना चाहिए दोस्तों कि हमको मजा आ जाए दोस्तों तो दोस्तों देखिए ओली गारकी का मतलब होता है क्या अल्पतंत्र मतलब की छोटे या कम व्यक्तियों का जो सासन होता है दोस्त कहते हैं दुस्तों ओदिगार की या फिर अलप तंदर चले दोस्तों आगे चलते हैं दोस्तों और आगे दोस्तों में पहला आप देखिए बीयर दबर्ट आफ जी हां दोस्तों लिए दबर्ट आफ बीयर दबर्ट आफ मतलब होता है जोस्तों कठीर परिश्रम का सामना करना कठीर कि परिश्रम का सामना करना दोस्तों यहां पर हो सकता है काम दिख रहा हो याद रख लिजेगा बियर दा बंट आप मतलब होता है दोस्तों कठिन परिश्रम का सामना करना मैं बोल दे रहा हूं आप लिख लिजे दोस्तों बियर दा बंट आप मतलब होता है दोस्तों कठिन प फॉक काromeल देख कार लग गया कि जडका लगया दोस्तों वही चीज है कि टूवी अर्ड में सॉक का अ मतलब क्या हुयot दोस्तों कि कठीन हां दोस्तों तो ओस्तों विल्दा करना कामिस्तों का मतलब होता दोлом कठीनियot का वह purl होता है में तय्umm दोस्तों कि जो है सर एंटोनेम सेनोनेम नहीं करवाते हैं डेवे साब परिशान मत हुए वो मेरी जिम्मेदारी है आपकी महराथन क्लास लेकर आऊंगा और एक दिन में एक दिन में 50 एंटोनेम करवा दूँगा क्योंकि देखिए एंटोनेम और सेनोनेम में कुछ समझाने कर नहीं रहता है उसमें याद करने कर रहता है उसमें जितना आप याद करेंगे उतने हुआ तो आपके पास कोई भी बूख हो दोस्तों एरफोर्स के अगर कोई भी भी भूख खरी रहे हूँ भूल जाएंगे यह सब है यह सब भूले का नहीं दोस्तों वियर मतलब कि धारन करना सहन करना दबम जलना अर्था जड़ा ज़ान को सहन करना मतलब क्या हुआ दोस्तों कटीन परिस्रम की सामना करना तो यह सब ऐसे बता दूब़ दोस्तों समझाने वाला है इसलिए समझा देता हूं अब एंटोनिम से नोनिम में क्या समझा बताई तो इसलिए जो है उसको केवल आपकी शीरीज लेकर आऊंगा और उसमें आपको बता दूगा ट्रिक के साथ कैसे याद करेंगे दोस्तों ठीक तो उसके लिए परिशानना ह दोस्तों ब्लैक हैंड मतलब होता है दोस्तों कानून विरुद्ध अर्थाग अगर आप कानून के खिलाब कोई काम करते हैं दोस्तों तो वहीं ब्लैक हैंड कहलाता है और ब्लैक हैंड का मतलब दोस्तों क्या हुआ कानून विरुद्ध हुआ और याद रखेगे दोस्तों मतलब क्या हुआ लाली स्धिया यले डाळू यलिडवल ल यले से या व्लाू मतलब होता है नियम और लेट मतलब की नियम खिलाब या फिर जिसको बोगते है क्रिमिनल दोस्तों ठीक तोला लेस नियम के खिलाब, आगे चलते हैं तीसरा दोस्तों, blue in the face, blue मानी नीला, in the face मतलब चहरा, मतलब चहरा नीला हो जाना दोस्तों, चहरा नीला हो जाने का मतलब ठक जाना दोस्तों, चहरा नीला हो जाना का मतलब क्या हुआ दोस्तों, ठक जाना, अगर आप ठक जाएं, तो क्या कह दीजिए, blue in the face हो गया, blue in the face का म एंगर जी हुआ हम दोश्तों या फिर इश्ट्रेयन और अधर ग्रेट जी हां दो चाहे जो लिख लीजिए इग्जोस्टिट लिख लीजिए इग्जोस्टट फ्रॉम एंगर जी है दोश्तोन एक्छोस्टेड फ्रॉम होता है दोश्तो ब्लू इन स्टुको केसटाइग् делать दो स्टोई और आज का आखरी वर्ड है अगेश्ट अगेश्ट थाख दो क्लाग्ड जी घरुस्टों आंगेश्ट्ट मतलब होता है विप्रीट या पिरुद्ध जी जागेस्ट होता है खिलाफ गड़ी के खिलाफ का मतलब क्या हुआ दोस्तों मतलब कोई भिकार यह अंतिम समय से पहले पूरा करना जी औज दोस्तों मतलब अगेंस्ट दा इसरöm क्या हुआ तो कि अंतिन समय से पहले पूरा करना to do a job fast to finish ठीज हां दोस्तों किसी भीारे को अंतिन समय से आगर आप पहले पूरा कर लीते दोस्तों तो उसे ही कहते हैं अगेंस्ट दा of clock एक देखे आप लोग likeiko नहीं करते दोस्तो आफ लोग no यह एक जरूर क्या कीजिर दोस्तों फिर जल्दी दोस्तों एक बार फिर मैं बिदे लेता हूं दोस्तों मज़ा करने के ङुंद मैं दोस्तों comment करईएगे बताइएगाा offline क्मेंट में दोस्तों कि वीडियो कैसी थी ठीक अगर मैं आप इतना परिशान होता हूं तो परसीन अगर आपके लिए निकाल नहां जोस्तों आपको फाइदा होना चाहिए नहीं तो फिर मेरे परसीने का क्या मतलब रहेजाएगा बताईए ठीक तो दोस्तों बताईएगा कि वीडियो कैसी थी मिलेंग अगले वीडियो में नमस्कार धन्यवाद